इस वीडियो में प्यास तो हम लोग पढ़ने वाले class 10th मासिक परीक्षा जो सितंबर में प्यास तो आपका 23 तारीख से हाई स्कूल में होगा मेरे भाई, उसका ओरिजिनल question paper. मेरे प्यास तो आप चाहते हैं कि सर जी हमारा हिंदी में फुल में फुल मार्क्स आए, तो प्यास तो आज लेके हम आ गए हैं आप सभी के लिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, और इसके बाद प्यास तो जल्द सब्जेक्टिव लेके आ जाएंगे। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं मेरे भाई, फटाफट आप लोग के आज के क्लास में स्वागत है। और फर्स्ट नंबर से प्यास तो आप लोग एकदम तबाही मचाइएगा, हर एक क्वेश्चन का आपको जवाब भी देना है। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन प्यास तो पराजित में कौन सा उपसर्ग है? पराजित में कौन सा उपसर्ग है? तो आपको पता है कि उपसर्ग में प्यास तो पहला को बोला जाता है, तो किसके सहारा से आप नहीं बोल पा रहे बोलिए? पराजित, सर जी प्रा क्या आ रहा है मेरे भाई? प्रा, याद रखिएगा। सीता का मन भर आया, तो सीता के मन में प्यास तो कुछ यादें करके, ठीक है, कुछ याद करके क्या हो गया था, मन भर आया। थर्ड नंबर देखेंगे, शुद्ध शब्द है, शुद्ध शब्द तो लालित्य, शुद्ध शब्द है मेरे पास तो लालित्य, बाकी सब क्या है, अशुद्ध है। बाणभट्ट की आत्मकथा कथा किसकी कृति है? ये मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है आपके इस एग्जाम के लिए नहीं मेरे पास तो जो बोर्ड वाला पेपर होगा ना उसके लिए याद रखिएगा। बाणभट्ट आत्मकथा किसकी कृति है? तो हजारी प्रसाद द्विवेदी की। हम आपको इस एग्जाम के तो करवा ही रहे तैयारी, इसके साथ साथ मेरे पास तो कौन सा क्वेश्चन मेन एग्जाम में आएंगे वो भी हम बताते आपको चलेंगे। मंगम्मा को किससे विवाद था? तो आप लोग पढ़े होंगे, बहुत सिंपल चीज़ है सर जी, मंगम्मा को बहुत से विवाद था ना मेरे पास। तो मंगम्मा क्या बेचती थी? दही बेचती थी। आप लोग कमेंट करके मुझे बताएंगे कि मंगम्मा कौन सा कपड़ा के ब्लाउज पहनती थी। <laughs> बहुत ही फनी क्वेश्चन है, बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है। सिक्स नंबर देखिए, हाथ खाली होना मुहावरा का अर्थ। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन इस बार पूछे गए हैं, बताइए हाथ खाली होना। तो सर जी आपसे पैसा मांगता है ना कोई दोस्त, तो बोलते हैं ना कि सर जी मेरा तो हाथ ही खाली है, भाई मेरा हाथ ही खाली है, पास में पैसा नहीं होना, ठीक है। चलिए, संस्कृत शब्द अग्नि के लिए लैटिन शब्द है। देखिए लैटिन शब्द आपको बताने प्रयास तो अग्नि के लिए, अग्नि का मतलब कहने का मतलब प्रयास तो लैटिन शब्द कि पूरे विश्व में अग्नि को क्या बोला जाता है, जैसे हम लोग आग भी बोलते हैं ना, तो पूरे विश्व में एग्निस बोला जाता है, ठीक है, Ignis. Option number A is the right answer. मेरे बिना तुम प्रभु कविता में प्रयास तो हिंदी रूपांतरित किसने किया? मेरे बिना तुम प्रभु के प्रयास तो धर्मवीर भारती ने, ठीक है, मेरे बिना तुम प्रभु याद रखिएगा, धर्मवीर भारती ने हिंदी में रूपांतरित किए थे। नाइन नंबर क्वेश्चन, कुंवर नारायण कवि हैं। कुंवर नारायण में प्रयास तो कैसे कवि हैं? तो नगर संवेदनाएं, ठीक है, नगर संवेदनाएं। एक वृक्ष की हत्या आप लोग पढ़ेंगे प्रयास तो दस नंबर देखिए, अति सिथाशाला में कौन सा समास है? अति सिथाशाला में कौन सा समास है? प्रयास तो समास का एक ट्रिक वाला वीडियो हम दिए हैं, अगर वो आप लोग देख लीजिएगा तो समास आप ऐसे ही क्लियर कर लीजिएगा। तो ये तत्पुरुष समास है, ठीक है। चलिए समास में प्रयास तो टोटल कितने होते हैं? छह होते हैं। ट्रिक क्या था? द्वंद्वी अब तक, द्वंद्वी अब तक।
शत्रु शब्द का भाववाचक संज्ञा, शत्रु शब्द के भाववाचक संज्ञा क्या होगा? शत्रुता, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी को टिक कीजिएगा। जनतंत्र के जन्म में शीर्षक कविता कवि का क्या नाम है? तो सिंपल मेरे पास तो आपको हम बार बार अगेन बोल रहे हैं कि 22 वो कवि का नाम है मेरे पास, तो याद कर लीजिए। तो आपका मेन एग्जाम में मेरे भाई बिहार बोर्ड वाला एग्जाम में 6 नंबर आपका आएगा, तो जरूर याद कर लीजिए प्लीज, मेरे बातों को पास तो मानिए और जो हम बोलते हैं बस उतना आप कर लीजिए। किताब उठाइए और उसका प्रयास तो राइटर के नाम याद कर लीजिए। जनतंत्र के जन्म याद कीजिए प्रयास, तो ये आप लोग पढ़े होंगे, कमेंट करके बताइए। रामधारी सिंह दिनकर, रामधारी सिंह दिनकर। शुद्ध वाक्य है, ये भी सब एग्जाम में आने लगा मेरे प्यास तो। देखिए तो राम ने सब्जी खरीदा, नहीं मेरे प्यास तो सब्जी, राम पुस्तक खरीदा, ऐसे राम ने पुस्तक खरीदी, ये शुद्ध बात है, ठीक है, option number C is the right answer. मछली पाठ के लेखक, देखो ना मेरे भाई 30 क्वेश्चन में कितना आ रहा है लेखक वाला, तो आपका वहाँ तो एग्जाम में 100 क्वेश्चन आता है, तो मेरे पास तो <laughs> भरल आएगा, कम से कम 6 से 7 नंबर प्लस आएगा, ठीक ना। तो आप जरूर याद कर लीजिए लेखक का नाम। मछली पाठ के लेखक कौन है सर जी? तो विनोद कुमार शुक्ल, आपको याद होगा विनोद कुमार शुक्ल, पढ़े भी होंगे, बहुत अच्छा कहानी है मछली वाला ना जी। चलिए प्रयास तो बहादुर का पूरा नाम है, इसमें जरूर आपको याद होगा नरेन। नरेन कौन था, कमेंट करके जरा बताइए तो आप लोग। बहादुर का पूरा नाम बहुत अच्छा है मेरे पास तो। बहादुर एक लड़का नेपाल के था जो मेरे पास तो हसमुखिया था और इसका नाम था सर जी दिल बहादुर, लेकिन बेचारा के दिल में उड़ा देता है कौन? निर्मला जी। <laughs> लेखक की पत्नी का नाम क्या था? निर्मला। वो बेचारे के क्या करते हैं, दिले उड़ा देते हैं। 16 नंबर, परिणामवाचक विशेषण है, परिणामवाचक विशेषण है, तो याद रखिएगा प्यास तो, ठीक है, बहुत सा ये परिणामवाचक विशेषण है। परंपरा का ज्ञान किन के लिए आवश्यक है? मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन, ये सब्जेक्टिव में आपको आता है। तो जो लकीर के फकीर न होकर क्रांतिकारी साहित्य रचना करना चाहते हैं प्रयास, तो उनके लिए परंपरा का ज्ञान होना जरूरी है। जो समाज में क्रांतिकारी बनना चाहते हैं, जो समाज को सुधारना चाहते हैं। किस नदी के बांध नीचे लक्ष्मी का घर था? याद कीजिए जब मेरे पास तो क्या हुआ था, लक्ष्मी को शादी होके गया था मेरे भाई, तो उसमें भी बहुत कस के दहाड़ आया था और उसी के नीचे इसका घर था। तो कौन सा सर जी? यमुना, देवी, गंगा, सरस्वती। तो 18 का सर जी देवी नदी, दलईवान, याद है ना आपको। चलिए, पपाती बेहोश क्यों पड़ी थी? तो मेरे पास तो पपाती को तेज बुखार था। अब बुखार का नाम आपको पता है कि जब सिर पर चढ़ जाता है उसे क्या कहते हैं? मेनिनजाइटिस, मेनिनजाइटिस। चलिए आगे देखते हैं प्रश्न। 20 नंबर प्रश्न हम लोग देखेंगे कि अमृत शब्द का पर्यायवाची रूप। देखिए पर्यायवाची आपके एग्जाम में आते ही हैं, ठीक ना, तो आप याद कर लीजिएगा। और आपको हम ऐसे प्रश्न तो ग्रुप में डाल देंगे, 50 से 60 पर्यायवाची डालेंगे, उतने से ही आपका एग्जाम में आ जाएगा, फालतू नहीं डालना। देखिए स्मार्ट वर्क कीजिए ताकि उनके पास तो आपका नंबर बहुत अच्छा आ जाए। तो बार बार हम यही बोलते हैं कि आप हमारे साथ अगर जुड़िएगा, class 10th की तैयारी करना चाहते हैं, तो हम मेरे पास तो आपको सीमित देते हैं। मुझे पता है कि कितना एग्जाम में आपको आता है, नहीं तो आपको इतना सारा दे दिए और भाई आप सीखे इतना, एग्जाम में भाई इतना भी आया तो आप नहीं बना पाए, ठीक है। तो इसीलिए मेरे पास तो आपको जितना हम सिखाएंगे जितना एग्जाम में आ जाए।
ठीक ना। तो अमृत शब्द के पर्यायवाची शब्द आप खुद बोलिए प्यास तो, तो अमेय हो जाएगा, अमेय। मंगू की बड़ी बहन के क्या नाम था? आपको पता है कि मंगू पागल से एक लड़की थी तो उसका नाम था कम्मू, ठीक है। मंगू की बड़ी बहन क्या था? कम्मू। और सर मिल रहा है जी ना सर जी। <laughs> साबर दैया कथाकार है, साबर दैया याद कीजिए प्यास तो ये वर्णिका पुस्तक से है, ठीक है। इक्कीस हो गया, बाईस नंबर बताइए प्यास तो बाईस का सर जी राजस्थानी भाषा से, ठीक है। चलिए सबसे याद रखिएगा कौन किससे है। कमर कसना मुहावरा का अर्थ बहुत सिंपल चीज है, आना भाई आज लड़ने के लिए हम तैयार हैं, कहते हैं ना कमर कस लिए हैं मतलब तैयार होना, कमर कसना मतलब तैयार होना। और आप लोग एग्जाम के लिए भी कमर कसे होंगे, मुझे पूरा भरोसा है मेरे भाई। चौबीस नंबर, दक्षिण अफ्रीका से गांधी जी प्रवास काल कब है, यानी दक्षिण अफ्रीका के गांधी जी प्रवास प्रवास काल कब से कब तक रहे थे, ये आपको बताना है। तो याद रखिएगा अठारह सौ तिरानवे से उन्नीस सौ चौदह, उन्नीस सौ पंद्रह में तो महात्मा गांधी भारत आ गए थे, ये भी एग्जाम में आपका पूछा गया क्वेश्चन है। मछली लेकर कौन भागा? तो मेरे भाई आपको याद होगा कि मछली लेकर सर जी संतू भागा था, ठीक ना, संतू, भग्गू और जग्गू। अब ये बंतू और जग्गू तो कुछ है ही नहीं है, संतू और भग्गू था, ये तो नौकर ही था और संतू प्यास तो लेके भागा था। और संतू के दीदी के प्रेमी का नाम क्या था, हम आपसे जरूर कमेंट करके पूछे हैं, आप लोग जरूर ये सब बताइएगा, मज़ेदार प्रश्न है। <laughs> मसाला भरी। गुप्त काल की लिपि क्या है? गुप्त काल की लिपि क्या है मेरे पास तो, तो ब्राह्मणी लिपि, ठीक है, याद रखना है। देवनागरी लिपि में हम लोग हिंदी लिखते हैं, ठीक ना, आपको मेरे पास तो बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। बिरजू महाराज के चाचा का नाम क्या था? आप जानते हैं कि सर जी बिरजू महाराज जो थे बजाते थे बहुत अच्छा सुर में एकदम, तो बताइए इनके चाचा के नाम क्या था? शंभू महाराज था, याद रखिएगा शंभू महाराज। मेरे पास तो बार बार अगेन हम कर रहे हैं कि आप class 10th में bihar board में फाइनल एग्जाम में पास तो आप चाहते हैं कि सर जी मेरा पचास में पचास ऑब्जेक्टिव सही रहे, ये सब एग्जाम में तो आप मेरे पास तो बनाइए या मत बनाइए, कोई फायदा नहीं है, ठीक है। आप ठीक है, आप मेरे पास तो अभी तक जितना मेहनत किए उसके अनुसार जाके खुद से चेक करना चाहिए, viral paper के चक्कर में नहीं रहना चाहिए, लेकिन आप लोग फिर भी रहते हैं, खुद से चेक चेक कीजिए कि कितना बन रहा है। लेकिन हाँ, हम आपसे वादा करते हैं कि अभी से भी अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाते हैं तो आपका बोर्ड परीक्षा जो फरवरी में होगा पास तो जब हंड्रेड परसेंट जो हम देंगे वही आपके एग्जाम में आएगा। तो आप मेरे पास तो एक योद्धा है, तो योद्धा की तरह रहिए, हर चैनल से जुड़ के रहिए, जहां भी पढ़ाई अच्छा हो रहा है वहां पढ़िए, ठीक ना। लेकिन सब्सक्राइब करके बने रहिएगा तब ना जी, नहीं तो चैनल फिर खोज पाइएगा नहीं। <laughs> इटली का देन है, देखिए अट्ठाईस नंबर में पास तो इटली का देन है माइकल एंजेलो को, ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा। दोहा कोश किसकी रचना, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, सरहद पात के, ठीक है। मेन मेरे पास तो bihar board के एग्जाम में ये सब क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक ना, याद रखिएगा। आबिन्यू किस नदी के किनारे पर तो आपको पता है कि दक्षिण फ्रांस में सर जी रोन नदी के किनारे है, यहाँ पे लेखक जाते हैं और वहाँ पे शांति कृति पर तो कोई अपना क्या करते हैं, सभी राइटर जाते हैं गर्मियों के टाइम में और सभी लोग लिखते हैं। और दक्षिण अफ्रीका में याद रखिएगा रोन नदी पर तो आबिन्यू के किनारे हैं, तो आबिन्यू किस नदी पर स्थित है, रोन नदी पे। इस प्रकार प्रश्न हम आपको एक से तीस तक प्रश्न करा दिए हैं जो आपके एग्जाम के लिए मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है।
तो आप ये सब भी क्वेश्चन पढ़ के जाइए एग्जाम में। हम मेरे प्यास तो बार बार बोल रहे हैं कि अगर आप चाहते हैं कि हमारे साथ सब्जी बहुत अच्छा तैयारी हो जाए तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए मेरे प्यास तो, क्योंकि यहाँ पे वही क्वेश्चन हम देंगे जो आपके एग्जाम में आएगा। और प्रतिदिन क्लास भी लाइव होता है आठ बजे, ठीक है। और जिनको भी कोर्स में जुड़ना होगा इस नंबर पर जरूर मैसेज कीजिएगा मेरे प्यास तो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।